Hello students, next आ चुके हैं अपन एग्जाम्पल नंबर टू पर। क्या कह रहा है, the cost price of type one rice is sixty rupees per KG. ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस दे रखा है और मुझे पता है कि ये राइस की जो प्राइस है वो इससे क्या है, लेस है, तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, चीपर हो जाएगा। मैं लिखता हूं यहाँ पर cost price of cheaper rice, है ना, सीधे मैं यहाँ पर चीपर राइस लिख रहा हूं जिसको मैं सी से डिनोट करता हूं, and that is sixty rupees. And cost price of dearer rice D eighty rupees. यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। If both type of rice are mixed in the ratio two ratio three, यानी कि मुझे जो दे रखा है क्या, quantity, quantity of cheaper rice divide by quantity of dearer rice. Writing थोड़ी सी गंदी है यार, एडजस्ट कर लेना। Two by three, okay. Then find the price of per KG mixed rice, है ना, find the price per KG of the mixed rice. ठीक है, जो टोटल प्राइस निकल के आने वाली है ना एम, वो आपको फाइंड आउट करना है। अब देखो फॉर्मूला क्या होता है मेरे पास, फॉर्मूला होता है ये, quantity of cheaper price upon quantity of dearer rice equals to, cheaper के अंदर मैं ऊपर फॉर्मूले में क्या लिखता हूं, चीपर के अंदर मैं लिखता हूं डी माइनस एम, ओके, और नीचे क्या लिख रहा हूं एम माइनस सी। फॉर्मूला याद कर लेना यार, देखो फॉर्मूले कलाकारी सारी सारी। इन दोनों वैल्यू की जगह टू बाय थ्री आ जाएगा, ओके। डी की जगह मेरे पास eighty minus M as it is, यहां पर एम माइनस सी की वैल्यू यानी कि sixty as it is, cross multiply कर दो, टू से मल्टीप्लाई हो जाएगा एम माइनस सिक्सटी और यहाँ पर एट्टी माइनस एम से मल्टीप्लाई हो जाना है three, okay. Two M two six twelve, one twenty, two forty minus three M, okay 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 okay. अब एम एक साइड कर दो तो two M plus three M हो गया ये, एंड ये two forty plus one twenty हो गया, गॉट इट। ये फाइव एम हो गया एंड इनको ऐड करेंगे तो four five six two one three, okay. Five seven ज़ा thirty five, one ten, five two ज़ा टेन, एम की वैल्यू कितनी होगी, सेवेंटी टू रुपीज है ये, रुपीज है ना। Find the price per KG of the mixed price, है ना, तो आपके पास जो रिक्वायर्ड प्राइस पर केजी आएगा ना वो सेवेंटी टू रुपीज पर केजी निकल कर आएगा, ठीक है। अब बताओ क्या समझ में नहीं आया, यहां तक बताओ क्लियर है क्या सभी को? तो this is complete example number two.